गरीब पर गर्मी का कहर। प्रिया धूप में स्कूल से आती है। गर्मी से उसका चेहरा लाल पड़ा था। प्रिया की माँ सुमन पानी का गिलास भरकर प्रिया को देती है। ले बेटा, पानी पी ले, बाहर बहुत गर्मी है ना। प्रिया पानी पीती है।
ये पानी तो बहुत गर्म हो गया है माँ, ठंडा पानी पीने का मन कर रहा है।
बेटा, मैंने सुबह ही पानी भर कर रखा था, लेकिन गर्मी की वजह से ये गर्म हो गया है।
माँ, मुझे कल स्कूल ठंडा पानी लेकर जाना है। पता है, मेरी क्लास के सब बच्चे बोतल में बर्फ जमा कर लाते हैं और पूरा दिन ठंडा पानी पीते हैं।
प्रिया बेटा, तुझे पता है ना, अभी तेरे पिता और मैं इतना नहीं कमाते कि हम इतना महंगा फ्रिज खरीद सकें। अगर तुझे बर्फ से जमा हुआ पानी ही लेना है तो एक काम कर, शाम को ही शारदा भाभी के घर अपनी पानी की बोतल दे आना, वो फ्रिज में जमा देंगी। फिर तू कल स्कूल लेते जाना और दिन भर ठंडा पानी पीना। सुमन लोगों के घरों में साफ सफाई का काम करती थी और मोहन भी मेहनत मजदूरी करके अपने परिवार को पाल रहा था। वो दोनों कैसे भी करके अपनी बेटी को पढ़ा रहे थे। शारदा सुमन के पड़ोस में रहती थी और उनके घर में फ्रिज था। सुमन कई बार शारदा के घर से ठंडा पानी ले आती थी।
ठीक है माँ, मैं अभी पानी की बोतल भरकर शारदा चाची को दे आती हूँ।
और प्रिया पानी की बोतल भरकर शारदा के घर जाती है। प्रिया जब उसके घर पहुंचती है तो सब दोपहर को अपने घरों के अंदर सो रहे थे। प्रिया घर के बाहर से आवाज लगाती है। प्रिया की आवाज सुनकर शारदा उठती है। एक तो ये आराम से सोने भी नहीं देते, इतनी गर्मी में भी अपने घर नहीं रुकते। शारदा देखती है कि प्रिया पानी की बोतल हाथ में लिए वहां खड़ी थी। क्या है, इतनी दोपहर में यहाँ क्या कर रही हो, क्या हुआ?
चाची जी, मेरी पानी की भरी बोतल को आप अपने फ्रिज में रख दो। इसको बर्फ बनाने वाले हिस्से में रखना ताकि सुबह तक इसमें बर्फ जम जाए। फिर स्कूल में पूरा दिन ठंडा पानी पीऊंगी।
हमारे फ्रिज में बिल्कुल जगह नहीं है, बहुत सामान है फ्रिज में। ऐसा कहकर शारदा अपने कमरे में चली जाती है। शारदा की बात सुनकर प्रिया को बहुत बुरा लगता है और वो उदास मन से घर लौट आती है।
प्रिया को देख सुमन पूछती है, क्या हुआ, ऐसे क्यों आई हो? प्रिया दुखी मन से अपनी माँ को सारी बात बताती है। अगली सुबह सुमन काम पर जाती है और जल्दी जल्दी अपना काम खत्म करती है। मालकिन, मुझे थोड़ी बर्फ दे दो, मेरी बेटी ठंडा पानी पीना चाहती है। सुमन, आज सुबह ही हमारा फ्रिज खराब हो गया है, अभी कुछ दिन बाद ठीक हो पाएगा। और सुमन भी वहां से निराश होकर चली जाती है। शाम को सुमन अपने पति से बोलती है, आज प्रिया बोल रही थी कि वो कल स्कूल के बाकी बच्चों की तरह वो भी पानी की बोतल में बर्फ जमा कर लेकर जाना चाहती है।
तो मोहन भाई के घर में फ्रिज है ना, वहां रखाती।
प्रिया आज गई थी वहां, लेकिन शारदा ने उसे मना कर दिया।
देखो सुमन, मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि मैं फ्रिज खरीद सकूं। बड़ी मुश्किल से प्रिया के स्कूल का खर्चा उठा पा रहे हैं हम। गर्मी की वजह से अपनी फसल भी बर्बाद हो रही है और बाहर कोई काम भी नहीं मिल रहा है।
कह तो आप ठीक ही रहे हो। और वो तीनों खाना खाकर सो जाते हैं। अगले दिन प्रिया स्कूल से वापस आ रही थी। रास्ते में उसे एक बूढ़ी औरत बेहोश पड़ी मिलती है। प्रिया की नजर जैसे ही उस पर पड़ती है, वो दौड़कर उसके पास जाती है।
अरे ये तो बेहोश है।
प्रिया जल्दी से अपने बैग से बोतल निकालती है और उनको पानी पिलाती है और उस बूढ़ी औरत को होश आ जाता है। तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद बेटा, जो तुमने मुझे पानी पिलाया। गर्मी की वजह से मुझे चक्कर आ गया था और मैं बेहोश हो गई थी, लेकिन तुम्हारे अलावा किसी ने भी मेरी मदद नहीं की।
लेकिन बोतल का पानी बहुत गर्म था, इसलिए आज मैंने पानी नहीं पिया।
अरे मेरी बच्ची, अब तुझे गर्मी में कभी प्यासा नहीं रहना पड़ेगा। और वो औरत प्रिया को एक कलश देती है। ये कोई साधारण कलश नहीं है, इसमें रोज कुछ सोने के सिक्के मिलेंगे, जिससे तुम अपनी गरीबी दूर कर सकती हो और जरूरतमंदों की मदद कर सकती हो। प्रिया उस कलश को देखने लगती है और वो औरत वहां से गायब हो जाती है।
अरे वो अम्मा कहाँ गई?
और प्रिया उस कलश को लेकर अपने घर आ जाती है और सारी बात अपनी माँ को बताती है। अगली सुबह जब वो कलश देखते हैं तो उसमें बहुत से सोने के सिक्के थे। प्रिया, इसमें तो सच में सोने के सिक्के हैं। और वो सभी बहुत खुश होते हैं। उनकी सभी परेशानियां खत्म हो गई थी और वो खुशी-खुशी रहने लगते हैं। मधुबनपुर के गांव में एक लक्ष्मी नाम की बूढ़ी महिला रहती थी। उसकी तीन बेटी थी, सोना, मोना, पायल।
लक्ष्मी का पति बहुत साल पहले एक हादसे में मर गया था, जिसके बाद से लक्ष्मी अकेले पड़ गई थी और तीनों बेटियों की परवरिश लक्ष्मी ने अकेले ही की। लक्ष्मी बहुत गरीब थी और खाने के लिए एक समय का भोजन का इंतज़ाम भी बहुत मुश्किल से वो कर पाती थी। वो घर घर जाकर लोगों का काम करती थी, उससे जो भी कुछ पैसे मिलते थे उससे ही घर का खर्च चलाती थी। एक दिन, बेटा मैं काम के लिए जा रही हूँ, तुम तीनों भी अपने अपने काम कर लेना और अपना ध्यान रखना। हाँ हाँ माँ, फिक्र मत करो, हम सारे काम कर लेंगे, हम तीनों अपना ध्यान भी रख लेंगे। हाँ माँ। माँ, आज मैं भी आपके साथ काम पर चलती हूँ और आपकी मदद करवा दूंगी। नहीं मेरी बच्ची, मैं कर लूंगी, तुम मेरी फिक्र मत करो बेटा। मुझे पता है तुम मुझसे बहुत प्यार करती हो, इसलिए मेरी मदद करना चाहती हो ना। अब हम बड़े हो गए हैं ना माँ, अब आपको घर में ही रहना चाहिए और आपको आराम करना चाहिए। अब हम जाकर आपके बदले का काम कर सकते हैं। नहीं बेटा, मुझे ही ये काम करने दो। मैं चाहती हूँ कि तुम्हें ये काम कभी ना करना पड़े। मेरी बच्चियों, अब तो तुम्हारी शादी की भी उम्र होती जा रही है। मुझे तो समझ नहीं आ रहा कि मैं तुम्हारी शादी कैसे कर पाऊंगी। माँ, अब फिक्र मत करो, सब देखा जाएगा। ऐसा कहकर लक्ष्मी काम पर चली जाती है और अपने काम में लग जाती है। यहाँ घर पर सोना और मोना दोनों ही पायल से बहुत ज्यादा चिढ़ती थी, क्योंकि लक्ष्मी अपनी छोटी बेटी पायल से बहुत प्यार करती थी। सोना और मोना हमेशा ही लक्ष्मी के जाने के बाद पायल से सारा घर का काम करवाते थे, पर लक्ष्मी को इस बात की बिल्कुल भी खबर नहीं थी और उसे अपनी बेटियों पर बहुत विश्वास था और वो तीनों को ही बहुत प्यार करती थी। मोना देख रही है ना, दिन पर दिन ये माँ से कितना चिपकती जा रही है। जब देखो माँ को मक्खन लगाती रहती है। माँ भी इसकी बातों में आकर इससे ही प्यार करती है, हमसे नहीं करती। हाँ बहन, ये तो मैंने भी देखा है कैसे ये अपनी चिकनी चुपड़ी बातों में माँ को फंसा लेती है और माँ भी इसकी बातों में आकर इसी से प्यार करती है। हमको ना इसके लिए कुछ करना होगा। हाँ बहन। वो दोनों ही कुछ ना कुछ सोचने लगते हैं और रात को लक्ष्मी घर पर आती है। सोना अपनी माँ को फंसाने की कोशिश करती है। माँ, तुम थक गई होगी ना, क्यों ना मैं आपके पैर दबा दूं जिससे आपके पैरों में दर्द नहीं होगा। और माँ, मैं आपका सर दबा दूंगी। अरे नहीं मेरी बच्चियों, इसकी जरूरत नहीं है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा ये बताओ, तुमने खाना खाया या नहीं? हाँ हाँ माँ, हम सबने खाना खा लिया है, बस एक आप ही रह गए हो। माँ, आप हाथ मुंह धो लो, मैं खाना लेकर आती हूँ। हाँ बेटा ठीक है। ऐसा कहकर लक्ष्मी हाथ मुंह धोने चली जाती है। सोना और मोना दोनों ही अपनी माँ को मक्खन लगाने की कोशिश करते हैं।
खाना खाने के बाद लक्ष्मी सोने के लिए जा रही थी। फिर वो बोलती है, माँ, आपका सर या पैर दबा दूँ क्या? मेरी बच्ची, जब तुम इतना ही बोल रही हो तो ठीक है, दबा दो। ऐसा कहकर लक्ष्मी सोना और मोना को अपना पैर और सर दबाने के लिए हाँ बोल देती है। कुछ देर तक जब दोनों हाथ और पैर दबा रहे होते हैं तो वो थक जाते हैं और अपनी माँ से बोलते हैं, माँ, दर्द खत्म हो गया क्या? मैं थक गई हूँ। बेटी, अभी तो तूने शुरू ही किया था, तू इतनी जल्दी थक गई। मोना, तू भी थक गई है क्या? हाँ माँ, मैं भी थक गई हूँ। वैसे तो इतना बोल रही थी तुम दोनों कि आपके पैर और सिर दबा दूँ, अब बोल दिया तो तुमसे हो ही नहीं रहा है। कितनी कमजोर हो तुम दोनों, अपनी छोटी बहन से कुछ सीखो। जाओ तुम दोनों जाकर सो जाओ और पायल को मेरे पास भेज देना। क्यों माँ, क्या हुआ? उसे क्यों भेजना है? बेटा, मुझे उससे कुछ बात करनी है। क्या बात करनी है माँ? आप हम दोनों को बताओ, हम दोनों हैं तो। हाँ हाँ माँ, हम दोनों हैं तो हमें बताओ ना क्या बात है। माँ, पायल को क्यों परेशान करती हो? वो बेचारी तो थक कर सो गई होगी। अरे नहीं मेरी बच्चियों, वो इतनी जल्दी सोने वाली नहीं है। जब तक वो मुझे नहीं सुला देती ना, उसे नींद नहीं आती। ऐसा कहते ही पायल कमरे में आ जाती है और सोना और मोना दोनों ही बहुत ज्यादा चिढ़ जाते हैं और गुस्से में अपने कमरे में चले जाते हैं। पायल अपनी माँ के पास जाकर उनके पैर और सिर दबाने लगती है। पता नहीं बेटा इन दोनों का क्या होगा, दोनों ही पता नहीं क्या करती रहती हैं, बड़ी ही जल्दी थक जाती हैं, पता नहीं इनका क्या होगा। क्या माँ, तुम भी ना फालतू में ही फिक्र करती रहती हो, सब कुछ ठीक हो जाएगा माँ, आप इतना ज्यादा मत सोचा करो। ऐसा कहकर लक्ष्मी पायल को सोने के लिए बोल देती है और खुद भी सो जाती है। लक्ष्मी के सभी आस पड़ोस में रहने वाले लोग पायल की बहुत तारीफ करते रहते थे और हमेशा पायल की ही बात किया करते थे। अगर लक्ष्मी के घर में कोई भी मेहमान आता तो वो भी पायल की तारीफ किया करता था। इस बात से मोना और सोना भी बहुत गुस्सा हो जाते थे। पायल सभी के साथ ही बहुत अच्छा बर्ताव करती थी और सबकी सेवा करती थी। इस वजह से सभी उससे बहुत खुश रहते थे। एक दिन सोना और मोना इस बात से बहुत गुस्सा हो जाते हैं और वो दोनों ही कुछ सोचने लगते हैं। बेटा, मैं काम के लिए जा रही हूँ, तुम सभी अपना ध्यान रखना, ठीक है बेटी?
और पायल का भी ध्यान रखना। मोना, देखा, माँ अभी भी उसका ख्याल रखने के लिए बोल रही है। हाँ बहन, पता नहीं इसमें ऐसा क्या है जो सभी इसकी इतनी पढ़ाई करते रहते हैं। लक्ष्मी काम के लिए चली जाती है और वो पूरे दिन काम की तलाश करती है, पर उसे आज कहीं भी काम नहीं मिलता और वो निराश होकर घर आ जाती है। फिर पायल अपनी माँ से पूछती है, माँ, क्या हुआ? तुम उदास क्यों हो? बेटा, आज कहीं भी काम नहीं मिला। क्या करूँ मैं? ऐसे तो कुछ भी खाने के लिए नहीं बचेगा और फिर हम खाएँगे कहाँ से? माँ, आप इतनी फ़िक्र क्यों करती हो? भगवान पर भरोसा है ना माँ, वो सब कुछ ठीक करेंगे। आप ज़्यादा फ़िक्र मत किया करो माँ। और फिर बहुत दिन हो जाते हैं, घर में कुछ भी खाने के लिए नहीं होता। सभी का भूख से बहुत बुरा हाल हो जाता है। सभी बहुत ज़्यादा दुखी और निराश हो जाते हैं। पायल से भी ये सब नहीं देखा जाता और वो घर से बाहर कुछ खाने की तलाश में और काम की तलाश में निकल पड़ती है। पायल बहुत से घरों में काम के लिए पूछती है, लेकिन उसे कहीं भी काम नहीं मिलता। फिर वो हार मानकर एक जगह बैठकर रोने लगती है। तभी एक राजकुमार की नज़र उस पर पड़ती है और वो उसके पास जाता है और पूछता है,
क्या हुआ? तुम ऐसे निराश क्यों बैठी हो?
मेरी माँ और मेरी बहनों ने बहुत दिनों से कुछ नहीं खाया है और सभी भूख से बेहाल हो रहे हैं। ऐसा ही रहा तो सभी बीमार हो जाएँगे।
आप फ़िक्र ना करें, आप मुझे अपने साथ ले चलें।
पायल उसे अपने साथ ले जाती है। जब राजकुमार पायल के घर जाकर सबकी हालत देखता है तो उसको सभी पर बहुत दया आती है और वो उन सभी के लिए खाना लेकर आता है। और पायल की माँ लक्ष्मी से पायल से शादी करने के लिए पायल का हाथ माँगता है। राजकुमार पायल को बहुत पसंद करने लगता है और पायल की शादी राजकुमार से हो जाती है। फिर सभी हमेशा खुश रहते हैं और उन्हें फिर कभी भी किसी चीज़ की कोई कमी नहीं होती।